Hello friend, welcome back on my channel. मैं हूं kiran और फिर से आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज फिर से आप लोग के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर के आई हूं। आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है।
दोस्तों सर्दियों का मौसम चल रहा है और साथ के साथ ही मकर संक्रांति आने वाला है, तो उसके लिए कुछ स्पेशल बनाना ज़रूरी होता है ना। तो सर्दियों को मौसम को ध्यान में रखते हुए और साथ में मकर संक्रांति को ध्यान में रखते हुए आज मैं आपके सामने लेकर के आई हूँ तिल की एक ऐसी ज़बरदस्त मिठाई जो कि सिर्फ तीन सामग्री के साथ ही बनाई हूँ। आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा दोस्तों, एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करें। आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है और इस वाले मकर संक्रांति में इसको आप ज़रूर ट्राई करना। और आज का वीडियो आपके लिए अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो के नीचे लाइक का बटन है उसको ज़रूर क्लिक करिएगा दोस्तों। और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो ज़्यादा बातें न करते हुए दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। तो दोस्तों आज की रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया हुआ है पहला इंग्रेडिएंट्स जो है वो हमारा है तिल। तो व्हाइट वाला तिल होता है, आपको ये वाले तिल लेने हैं। इसको जो है बहुत लोग सेसमे सीड्स बोलते हैं, इंग्लिश में एक्चुअली नाम होता है। तो सबसे पहले स्टेप में हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम इसको ड्राई रोस्ट करेंगे। इसके लिए यहाँ पे मैंने लोहे की कढ़ाई ली है, आप कोई सा भी कढ़ाई में यूज़ कर सकते हो, लेकिन लोहे की कढ़ाई में बहुत ही अच्छे से कोई भी चीज़ बहुत ही अच्छे से रोस्ट होता है। इसको हमें ड्राई रोस्ट करना है। कुछ ही देर में जो है बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो जाता है। इसके अंदर से आपको चटकने की आवाज़ें आने शुरू हो जाएगी, तो आपको लग जाएगा कि आपका जो है तिल बहुत ही ज़्यादा अच्छे से रोस्ट हो चुका है, यानी कि भून चुका है। इसको ज़्यादा नहीं भुने, ना ही इसको जलाना है, नहीं तो थोड़ा सा स्वाद आपको तीखा जैसा हो जाएगा। तो बस इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। और निकालने के बाद दोस्तों इसको जो है बहुत ही अच्छे से ठंडा करना है। ठंडा करने के बाद ही इसका कोई आप काम कर सकते हैं। इसको हमें करना है ग्राइंड। तो इसके लिए आपको ठंडा अच्छे से करना पड़ेगा, नहीं ठंडा अच्छे से करोगे तो क्या होगा, जब आप ग्राइंड करोगे तो सारे जो है एक दूसरे में चिपक जाएगा। तो बस बहुत ही अच्छे से हमने इसको ठंडा कर दिया हुआ है। ठंडा करने के बाद हमने लिया है ग्राइंडर जार और इसमें हम सारे तिल को डाल देते हैं। सारे तिल नहीं, थोड़ा सा मैं लगभग दो चम्मच के आसपास के तिल जो है मैं यहाँ पे बचा लूंगी, दो से तीन चम्मच, और इसको जो है बीच में हम यूज़ करेंगे। और बस उसके बाद जो है यहाँ पे हमने इसको क्या किया है, ढक करके इसका बहुत ही अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। और थोड़ा सा जो हमने तिल बचा है वो साइड में हम रख देते हैं। तो ग्राइंड कर लिया है बहुत ही अच्छे से। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा हमारा जो है पाउडर फॉर्म में मिल चुका है। अगर मैं इसको गरम गरम कर, गरम ग्राइंड करती तो क्या होगा, ये बहुत ही ज़्यादा एक दूसरे के साथ चिपक जाता और बहुत ही अच्छे से ग्राइंड भी नहीं होता। उसके चलते सेम कढ़ाई लिया है। सेम कढ़ाई में यहाँ पे हम लगभग एक से डेढ़ चम्मच ही घी डालेंगे। घी यहाँ ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो एक से डेढ़ चम्मच घी डाल के घी, घी को बहुत ही अच्छे से गर्म करेंगे। और जैसे हमारा घी गर्म हो जाएगा उसमें हमने जितने रखे हुए थे पाउडर बना करके तिल का, उसको हम डाल देते हैं। और उसको डाल करके आपको यहाँ पे लगभग दो से तीन मिनट तक ही भूनना है, क्योंकि ऑलरेडी हमने तिल को रोस्ट किया है तो ज़्यादा आपको भूनने की यहाँ ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कुछ ही देर में आपको जो है एक अच्छी सी खुशबू तो कुछ देर के बाद ही आपको जो है बहुत ही अच्छी से खुशबू आनी शुरू हो जाएगी। तो बस इसको लगातार चलाते हुए आपको जो है लगभग दो से तीन मिनट तक भूनना है, बीच में बिल्कुल भी छोड़े नहीं, नहीं तो क्या होगा, जलना शुरू हो जाएगा। और गैस को आपको यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा तेज नहीं रखना है, मीडियम ही रखना है। कुछ ही देर में देखिए इसका कलर चेंज भी हो चुका है और जो, जो है हमारी खुशबू भी अच्छी आ रही है। तो ये मेरा कंडेंस मिल्क है, जो कि दूसरा इंग्रेडिएंट्स है वो हमारा है कंडेंस मिल्क। घर में मैंने खुद ही बनाया है। अगर आप घर में नहीं बना पाते हो तो क्या करें, मिल्क मेड मार्केट में आपको मिल जाएगा, उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लगभग हाफ कप के आसपास जो है कंडेंस मिल्क यूज़ किया है, घर का बना हुआ। अगर आप जानना चाहते हैं कि घर में कंडेंस मिल्क कैसा बनता है, कैसे बनता है, तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं। मैं इसका एक नेक्स्ट वीडियो बना करके आपके सामने लेकर के आऊँगी। तो बस कुछ ही देर चलाते चलाते जो है बहुत ही अच्छे से ये देखिए जो है धीरे धीरे ये गाढ़ा होना शुरू होने लगा है और कुछ देर के बाद ही आपको पता चलेगा कि बहुत ही अच्छे से जो है गाढ़ा हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे हमने डालना है थोड़ा सा ये है टूटी फ्रूटी। अगर आपके पास टूटी फ्रूटी है तो वो डाल दीजिए थोड़ा कलरफुल दिखने के लिए, और ये नहीं है तो आप थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, ये सारे ऑप्शनल है। और उसके बाद जो है ये हमने तिल डाल दिए हैं, बचे हुए जो तिल थे वो डाल दिए हैं और इसको डाल करके बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देंगे। बाद में थोड़ा सा तिल इस तरह से दाने डालने से क्या होगा, जब इसको खाओगे तो थोड़ा सा अच्छा सा फील आएगा, बहुत ही मज़ा आएगा इसको खाने में। और इसको चलाते हुए लगभग एक से दो मिनट तक और भूनेंगे। कुछ ही देर में जो है बहुत ही अच्छे से ये ड्राई हो जाएगा और जब आपको लगे कि बहुत ही अच्छे से भून चुका है और नीचे से घी निकलने लगा है तब आपको पता चल जाएगा। और इसको कैसे आप चेक करोगे कि बहुत ही अच्छे से भून चुका है, तो इसके लिए क्या करें, थोड़ा सा हाथ पे इस तरह से हाथ पे लेकर के इस तरह से हाथ पे ऐसे ऐसे गोल गोल करोगे ना तो ये देखिएगा कि थोड़ा सा लड्डू जैसा बनना शुरू हो चुका है और फिर ये हाथ में भी नहीं चिपकेगा। इसका मतलब बहुत ही अच्छे से ये जो है हमारे भून चुका है तिल और इसके जो है कंसिस्टेंसी बहुत ही अच्छी हो चुकी है। तो इसको निकाल करके क्या करेंगे, एक प्लेट में रखेंगे। इसके लिए प्लेट को थोड़ा सा घी के साथ ग्रीस कर ले, जिससे क्या होगा इसके अंदर चिपकेगा नहीं और आपका लड्डू भी बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो यहाँ पे आप जो है सारे जितने बने हुए हैं उसको हम निकाल के रख देंगे इस प्लेट में और इसको ठंडा करना है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा गर्म है, तो इसको आप अभी कोई भी शेप नहीं दे सकते, इसके लिए आपको ठंडा करना इसको ज़रूरी है। तो प्लेट में निकाल करके जो है देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है ना, तो बहुत ही सुंदर लग रहा है। इसको बहुत ही अच्छे से आपको यहाँ पे ठंडा करना है, बिल्कुल हल्का सा जब गर्म होगा ना तब जाकर के इसके जो है आप लड्डू बना ले या फिर बर्फी बना ले, कोई भी शेप इसको आप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जनरली लड्डू का शेप बना रही हूँ, तो आप चाहे तो बर्फी भी बना सकते हैं, बर्फी का शेप दे सकते हैं, पेड़े का शेप दे सकते हैं, तो आपको जैसा मन हो वैसा आप कर सकते हैं। तो देखिए कितना सुंदर और बहुत ही खूबसूरत से बॉल बन रहा है। ये देखिए इसी तरीके से जो है हम इसको सभी को बना बना करके रख लेंगे प्लेट में। तो बस हमारा जो है लगभग सारा चीज़ हो चुका है, लड्डू भी बन रहा है। तो बहुत ही सिंपल है इसका लड्डू बनाना और आप ऐसा नहीं कि लड्डू ही बनाएं, आप कोई भी शेप इसको दे सकते हैं। तो बस इस तरीके से जो है मैं प्लेट में इसको सजा देती हूँ। ये देखिए सभी लड्डू को मैं फटाफट से इस तरीके से बना लेती हूँ। बनाना इसको बहुत ही ज़्यादा मुश्किल नहीं था, झट से बन जाता है। लगभग पाँच से दस मिनट के अंदर में ही ये लड्डू बन के आपके रेडी हो जाएंगे। तो बहुत ही सिंपल रेसिपी है, बहुत ही आसान है। तो इस मकर संक्रांति पे आप ज़रूर बनाएं और सर्दियों के मौसम में एक लड्डू अगर आप खा लोगे ना तो दोस्तों आपको एनर्जी मिलेगा, गर्माहट मिलेगी और आपका दिन जो है बहुत ही ज़्यादा तरोताज़ा लगेगा। तो कैसा लगा आपको आज का वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा दोस्तों। वीडियो के नीचे लाइक का बटन है उसको ज़रूर क्लिक करें और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर सकते हैं। और वीडियो अच्छा ना लगे तभी आप मुझे डिसलाइक कर सकते हैं, कोई ना कोई रीज़न लिख करके बता सकते हैं। तो आप सबसे फिर से मिलती हूँ एक नई वीडियो ट्यूटोरियल में वीडियो रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching दोस्तों।